नमस्कार आप देख रहे हैं इवन उत्राखंड और मैं हूँ आपके साथ अर्पिता माथुर खबरों की शुरुआत करेंगे सुर्खियों के साथ पुश्कर सिंग धामी दूसरी बार बन्य उत्राखंड की मुखी मंत्री आठ विधायकों को भी राजिपाल ने दिलाई मंत्री पत की शपत सत्पाल महराज रेखा आर्य गणिश जोशी सौरब बहुगुणा सुभो धुनियाल को मिला मौका शपत ग्रेंड में बीजेपी के दिगज नेताओं का दिखा जमावडा पीम मुदी अमित शहा, जेपी नदा और सीएम योगी समित सभी नेताओने की शिरकत कहा डबल इंजन की सरकार करेगी सब निसाकार भाजुपाने उत्राखंड के राजनेति के थियास में जोड़ा नया अध्याय रितु खंडूरी को बनाया पहली मैला स्पीकर रितु ने को द्वास सीट से जीता है चुनाव रमपुरा चौकी में तैना सिपाही के साथ मार पीट करने का मामला पुलिस ने आठ नामजट लोगों सहित अन्ने के खिलाफ किया मामला दर्ज मामले में दो लोगों को किया गिरफतार पांच राजियों में चुनाव खतम होते ही तेल के दामों में उबाल लगातार दूसरे दिन महंगा हुआ पैट्रोल डीजल दैरादून में डीजल 88.19 रुपे प्रती लीटर तो पैट्रोल पिचान में दशमलव 54 रुपे प्रती लीटर पर पहुचा चलिए बरुक कर लेते हैं खबरों की और जहां पुषकर सिंग धामी ने उत्राकन के सीएम पद की शपत ले ली है उस्बाटन के राजिपल गुर्मित सिंग ने पदोर गोपनियता की शपत दिलाई जिसके बाद पुशकर सिंग धामी उत्राकन के बार वे सीम बन गए है पुशकर सिंग धामी के साथ आठ विधायकों ने भी शपत ली आपको बता दे वे लगातार दूसरी बार उत्राकंड के CM बनने वाले पहले नेता हैं दहरादून के परेट ग्राउन में हुए शपत ग्रहन समारो में प्रधान मंत्री नरिंदर मूदी ग्रैम मंत्री अमितिशाह, रक्षा मंत्री राजना सिंग और बीजेपी के अध्यक्षी जेपी नड़ा शामिल हुए इस मौके पर आजिस्थान की पूर मुकी मंत्री वासुंदरा राजी भी मौजूत रही समारो में शियम, सियम धामी के बाज सबसे पहले सत्पाल महराज ने मंत्री पद की शपत ली जो चौबट्टा खाल सीट से विधायक है वे 2017 में भी इसी सीट से विधायक चुने गए थे और बीजेपी सरकार में कैबिनेट मंत्री थे सत्पाल महराज कॉंग्रेस के बड़े नेता माने जाते थे लेकिन 2014 में वे बीजेपी में शामिल हो गए थे वही प्रेम चंद्र अगरवाल, गणिश जोशी, दन सिंग रावत, सुभो दुनियाल, रेका आरे, चंदन रामदा, सौज सौरब भहुगुणा ने भी मंत्री पत की शपत ली खास बात यह है कि प्रेम चंद्र अगरवाल ने संस्क्रत में अपने पद और गोपनी ता की शपत ली आपको बता दे प्रेम चंद्र अगरवाल लगाता चौथी बार इशी केस से जीत कर प्रिधान सवा पहुँचे हैं तब उत्राकरण में पुषकर सिंग धामी ने टपकेश्वर मंदर में पूझा अरशना किया और प्रिधेश में खुशाली की काम ना की इस दौरां धामी ने टपकेश्वर मंदर में शिवलिंग का जलाभी शे किया इसले माहिला स्पीकर बनने जा रही है भाजपा ने पूर मुकी मंतरी 20 खंडूरी की बेटी रीतु खंडीरु के विधानसबा स्पीकर बनाने का बड़ा फैसला किया है उत्राकरण में भाजपा ने ये नया इतीहास लिखा है नितु कोड़द्वार से विधायक चुनकर आई है उत्राकन विधानसभा चुनाव 2022 में कोड़द्वार से उनकी ये जीत कई माईनों में खास रही है कोड़द्वार सीट से चुनाव जीत कर उन्होंने अपने पिता की हार का बदला लिया है अब पहली महिला स्पीकर बनकर इतिहास रज रही है नितु खंडूरी ने कॉंग्रिस के सुरेंदर सिंग नेगी के खिलाफ 3687 वोटों के अंतर से जीत हासिल की थी लालकुआ विधानसभा के पूर विधायक नवीन चंद्र दुमका ने पुषकर सिंग्धामी के दोबारा मुख्यमंत्री बनने पर बधाई दी है उन्होंने कहा कि पुशकर सिंग्धामी के मुख्यमंत्री बनने से उत्राकन को उनकी उर्जा का लाभ मिलेगा और उनके नेद्रत्व में प्रदेश में चहुमुकी विकास होगा क्योंकि पुश्कर सिंग धामी के पहले कारेकाल में आने को जनकल्यानकारी योशनाय प्रदेश को मिली है उन्होंने कहा कि पुश्कर सिंग धामी ने युवाओं को रोजगार देने के साथ साथ पलायन के मुद्दे पर उनकी द्वारा ठोस रणनीती अपनाए गई थी सबा की जहां तक बात है उसके कुछ बड़े कामों की सुरुवात हुई थी कुछ काम डीपी आर इस्तर पर थे कुछ काम मशीनरी के कारण अटक गए थे मैं समझता हूँ कि इन सब के लिए पुना प्रियाश कर जाएगा चूंकि मानी मुख्यमंती जी पुसकर सिंग धामी जी उन सब से आउगत हैं और उनको समय समय कम मिला इसलिए कुछ कटनाई आई होगी लेकिन मैं समझता हूँ कि आगे हम उन सब काम को पूरा करवाएंगे भगत सिंग राजगरू और सुखदेव के शहादत दीवस पर उत्राकन के डोईवाला इस्तित शहीद भगत सिंग चौक पर शहीदों को श्रधांचली दी गई श्रीक गुरू नानक देव वैलफेर सोसाइटी के अध्यक्ष बलवीर सिंग ने बताया कि सभी को शहीद भगत सिंग की विचारधारा पर चलने की जरूरत है हमारे नौजवानों को देश प्रेम की भावना के साथ चलने की जरूरत है भगत सिंग राजगुरू और सुखदेब उलका शीद दिवस है जिस पर हमने यहां पर यूजन किया है यहां पर इस चौंक का नाम भगत सिंग चौंक है मेरा कहना है कि आज भी हमें शीद भगत सिंग की जो विचारधारा थी उसके उपर चलने की बहुत जरूरत है कि आज आदी के लिए बलिदान देने वाले हमारे भगत सिंग जी, सुखदेव जी, राजगुरू उन्होंने आज बलिदान दिया फांसी चड़े और देश को आदादी में अपना मूल दिया उसके तहट आज भी हम चांद मारी में सहीद दिवस मना रहे हैं वही रिशिकेश में शहीद दिवस के अफसर पर भाजपा और कॉंग्रेस ने भावपून स्मरन किया नगर निगम परिसर में लगी शहीद भगत सिंग की मूर्ती पर माल्यार पंड कर उनके बताए गए मार्क पर चलने का संकल भी लिया गया इस दोरान शहीद भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव अमर रहे के नारे भी लगाए गए कारिकरम से पहले शहर में भाचपा कारेकर ताउन वी जुलूस निकाला जिसके बाद आयोजित कारिकरम में पहुँचे विधायक प्रेम चंद अगरवाल ने शहीद भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव की जीवन पर प्रकाश शाला वहें युद कॉंग्रेस ने भी शहीद आजम भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव को याद करते हुए लोगों से उनके बताए मार्ट पर चलने का संकल्प लेने की अपील भी की है भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव जीवन पर प्रोग्राम रखा गया था निश्य रूप से देश आज़ाद तो हुआ, लेकिन उससे पहले भी करांती, हमारे करांती वीरों ने अलग जगाई थी पूरे देश के अंदर ऐसे इन तीन लोगों जो बहुत युवा वस्था में, जिनोंने फांसी के फंदे को चुमा था आज उनको हम सब लोग यहां शुर्णाजली अर्पित करने के लिए आएं, उनका नमन करने के लिए आएं और निश्य रूप से मैं तो कह सकता हूँ कि देश को आज़ादी ऐसी नहीं मिली, बहुत से ऐसे हमारे करांती वीर है अल्मुडा शहर की यातायात त्यवस्था को लेकर आम जनता परिशान है, आए दिन लगने वाले वहनों की जाम से लोगों का जाधतर पैदल चलना पड़ता है वही जाम शहर में पुलिस की यातायात त्यवस्था पर प्रशन चिन लगा रही है कि लेकिन चर्बरा रख चुकी यातायात को पटरी पर लाने के लिए पुलिस प्रशासन की दावे इन तस्वीरों में खोकले नजर आ रही है रंपुरा चौकी में तरनात सिपाही के साथ मारपीट करने के मामले में पुलिस ने आठ नामजद लोगों सहित अन्य के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है पुलिस ने इस मामले में दो लोगों को गिरफसार कर लिया है जबकि अन्य आरोपियों की धर पकड के लिए दबिश दी जा रही है आपको बता दे नशे की हालत में कुछ लोगों ने विनय करनाटक की साथ मारपीट कर दी थी जिसके बाद पुलिस ने पेड़ित कॉंस्टेबल की तहरीर के आधार पर कारवाई की आपको बता दे बारा मार्च को बनबसा थाने में दी गई तहरीर के अनुसार योगिंदर चंद से मॉबाईल पर फ्री फायर गेम के माध्यम से दिल्ली का एक साइबर ठक संपर्क में आया और उसने बच्चे को गेम आईडी देने के लालच में बहला फुसला कर उसके पेटियम से 1,46,800 रुड़ा दिये इस मामले में पिडिता द्वारा शुकायत करने पर बनबसा थाने में दिल्ली निवासी राम आनंद के खिलाफ मुकत्मा दर्च किया गया है और अब साइबर ठक को शहधरा पूरवी दिल्ली इस्तित उसके घर से गिरफ्तार कर लिया गया है वो उनको बहलाते थे, फुसलाते थे कि आपको आईडी दे देंगे, आपको पासवर्ट दे देंगे, आपको ऐसे खिलाडी बना देंगे तो उसके माध्यम से वो उनसे धीरे धीरे लालस देगे और बच्चों से पैसे डलवाते थे तो इस केस में भी ऐसी हुआ जो यह अभ्यूक्त है, आरंद राम ये दिली का राने वारा आशाद रगा तो इसने बच्चों से कॉंटक्ट करके और उससे पैसे दलवाने चालो करें पर उन फिर पूलिस के पाश भी है करें तो पूलिस के लिए कुछ तरह से जात 돼 हा हमारी यह वकनाश देखाद करना रहा है। आरnia लोग भी जिए इस तотри के इस तरह के अिashma लोग फरowous के इस तरह के जहांसे में ना पड़े उत्राकरण की पंतनगर एल्वे स्टेशन पर हाई टेंशन लाइन की चपेट में आने से एक युवक की मौत हो गई, सूचना के बाद जी आरपे और आरपी एफ पुलिस मौके पर पहुंची और शब को मोर्चरी में रखवाया, जानकारी के मुताबिक रेल के इंजन पर चर नगरपालिका का कूड़ा डाला जाता है, जिसको लेकर लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है, कूड़े के कारण चहर में बिमारी फैलने का एक बड़ा खत्रा भी मंद्राता नजर आ रहा है, क्योंकि जस्पर नगरपालिका के पास थाई टंचिंग ग पारण जगे जगे सडकों की किनारे कूड़ा डाला जाता है, उसकी बाद उसको तुनद उसी समय उठवा कर उसको जो एसाई रूप से टंचिंग गाए गया है, वहाँ भीजा जा रहा है, जल्दी ही भूमी की रवस्ता हो जाएगी, उसकी बाद अब खबर उत्राकरन के धराली से है, जहां सोल घाटी के ग्रामिनों ने धराले घाट मोटरमार्ग को जोड़ने वाली बहु प्रतिशे सडक रुईसान तेलान मोटरमार्ग में हो रही की देरी को लेकर लोग निर्मान विभाग कारले पहुँचकर, अधिशासी अभ्यंता को ग्यापन सोपा, और जल्द से जल्द निर्मान कारे हैं चुरू कराए जाने की मांग की है। ग्रामिनों ने लोक निर्मार्ण विभाग पर मोटर मार्ग पर अभी तक कोई सकरात्मक रूची नहीं दिखाने का आरो भी लगाया और जल्द ते जल्द मोटर मार्ग के निर्मार्ण कारे को शुरू नहीं करने पर उग्र आंदोलन की चेताव नी दी है हमारे ग्रामिन मोटर मार्ग से जुड़ें लेकिन कहीं तमाम कोशिशे की जा रही है विभागे कारवाई की जा रही है तो हमारे लिए ऐसा हो गया है जैसे कि आम रास्ता ही हमारे तो जूते ही किस ग्रहिए आते आते हम इतने बड़े गाउं से आ रहे हैं जहां पर 210-215 लो आज कर वो यूग है जहां कि दुनिया चांद पर पहुँचने के लिए तैयार है लेकिन हमारा एक एक मात्रेसा गाउं छूटा रूइसान जो मोटर मार्ग से अभी तक वन्चित है न्यूट चैनल कर आप मेट्या पर बार्यूगा मैं सुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग समय समय पर आते हैं और हमारे बीच में बारतालब होती हैं हम ना भी हो आज तक पीडवाड़ी विवाके एक साल से चकर लगाते जा रहे हैं लेकिन हमें कहीं पर कोई भी सकारमत जबाब नहीं मिलता है नहीं मिलता है और जब भी हम इस कार्या के लिए अगर गाउंस अगर निकलते हैं तो मैं सितार गंज नगर पालिका के अध्यक्ष्य हरिश दूबे और अधिशासी अधिकारीय प्रेंक का आरें ने स्वच भारत मिश्वन के तहर दुकानदारों को डस्ट बिन बाटे साथी सभी दुकानदारों से दुकान को कच्रे खुले में ना फैक कर डस्ट बिन में डालने की अपील की नगरपाली का ध्यक्ष यहरिश दुबे ने बताया कि स्वच भारत मिश्वन के अंदरगत आज नगर के लगबग 100 डस्ट बिन दुकानदारों को बाटे गए हैं और आगे भी शहर के सभी दुकानदारों को डस्ट बिन दी जाएंगे आज अपने नगरपाल का स्वच भारत मिशन की ओर से और हम सबसे निवेदन भी यही करते हैं कि सभी लोग फूला इदर उदर जमीनों पर ना फैक के पूलेदान में फैके हमारी गाली आप देखिए सुवे भी दो पैर भी साम भी तीनो टाइम आ रही हैं आप पूलेदान म पूले को अलग अलग रखें ताकि उसको छाटने में परिसानी हम को आए और इस तरीके जो सक्ष भारत और सक्ष सितारगन बिनाने में हम लोगों की मदद करें बाचपुर में भारते किसान यूनियन से जुड़े किसानों ने खेतों में लगे ट्यूब वैल का विधुत बिल अधिकाने से आक्रोशित होकर अधिशासी अभियंता का घेराव किया इस दोरान किसानों ने विद्धुत बिल को कम कराने की मांग की, मैं अधिश्वासी अभियंता ने किसानों को बिल सही कराने का आश्वासन भी दिया मिटर चेंज कराए जाएंगे और बास्तु की रीडिंग आदार पर ये बिल बनाए जाएंगे हां मिटर लगे हुए हैं जिनके मिटर खराब हैं उनसे मैंने कहा है कि वो अपनी सिकायत दर्श करा दें कोई देखने वाला नहीं अंट संट बिल हजारों रुपया बेज देते हैं ये बिल जो के बाजब नहीं है हमारी मोटरें जो हैं चूवल जो हैं शे मिनसों चले ही नहीं क्योंकि बार शोगी कियों को पानी लगाने नहीं पड़ा तो इसलिए हम आये हैं एक्सेंट साब के पास है कि ये बेली जो हमारे हंटे संट हैं इनको ठीक करो इनको भी लोंको तो वही देश में पैट्रोल डीजल की कीमतों में लगातार दूसरे दिन भी इजाफा हुआ है पांच राज्यों के विधान सबाचुनाव खतम होने के बाद बीते दिन पैट्रोल डीजल पर रह दो त्री पहले ही कर दी गई थी अंतरास्ट्री इस तर पर कच्ची तेल की कीमतों में 40 प्रतिशत के उचाल के बाद ये कदम उठाया गया है जिसके बाद अब पैट्रोल पंप में डीजल की कीमत में बदलाव हुआ है तो इस बुलिटिन में फिलाल इतना ही बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए एवन टीवी नमस्कार